फ्रेंड्स, मैं Dr Punita Soni welcome करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Diabetes यानी कि madhumeh के बारे में। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि Diabetes क्या होता है, क्यों होता है, इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं और इससे बचाव के लिए एक 100% कारगर सुपर इफेक्टिव homeopathic medicine का कॉम्बिनेशन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं, जिससे कि Diabetes को बिल्कुल दूर किया जा सकता है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, इसे अंत तक जरूर देखिएगा, मेरे साथ बने रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। Diabetes है क्या दोस्तों? Diabetes जिसे madhumeh या शुगर कहा जाता है नॉर्मल भाषा में, इसे आज एक धीमी मौत या स्लो डेथ, बहुत ही डेंजरस डिजीज का नाम दिया गया है। ये बहुत तेजी से एक अभिशाप की तरह अपने पैर पसार रहा है और बहुत ज्यादा पॉपुलेशन में ये आगे से आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, हमारी बॉडी में एक ग्लैंड होता है जिसका कि नाम है pancreas. Pancreas का काम है insulin हार्मोन को सिक्रीट करना, सिंथेसाइज करना, और ये insulin हार्मोन कार्बोहाइड्रेट्स जो हम खाते हैं उसके मेटाबॉलिज्म में काम करता है। ग्लूकोज रिलीज करेगा, एनर्जी प्रोड्यूस होगी और उस एनर्जी से हम अपने सारे डे टू डे काम कर पाएंगे। लेकिन अगर किसी वजह से pancreas ये हार्मोन प्रॉपरली रिलीज नहीं करे या ये हार्मोन प्रॉपरली एब्जॉर्ब होकर अपना काम ना कर सके तो क्या होगा? एक्सेस ऑफ ग्लूकोज जो हमारी बॉडी में बन रहा है वो सब खून में आ जाएगा, इन सिवियर केसेस यूरिन में आ जाएगा और इसके हार्मफुल इफेक्ट्स किडनी पर देखने को मिलते हैं, लिवर डैमेज की फॉर्म में देखने को मिलते हैं, जॉइंट्स पर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है, आंखें खराब होती हैं जिसे डायबिटिक रेटिनोपैथी भी कहते हैं, हार्ट पर भी इसका असर पड़ता है, आर्टरीज जो है वो उनकी वेसल्स जो है वो सब टाइट हो जाती है जिससे कि आगे हार्ट अटैक का बहुत ज्यादा खतरा रहता है। बहुत ज्यादा डेबिलिटी और वीकनेस के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, मरीज का वजन बहुत ज्यादा कम हो सकता है, साथ के साथ में उसको बहुत ज्यादा प्यास लग सकती है, रात रात को जाग कर उसको बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ सकता है। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि ये मल्टी ऑर्गन डिस्टर्बेंस है, मल्टी ऑर्गन डिसऑर्डर है और इसीलिए ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। चार प्रकार की होती है। टाइप वन Diabetes जो कि जेनेटिक कॉजेस की वजह से हमें मिलती है, बाय बर्थ ही मिलती है, अगर हमारी फैमिली हिस्ट्री में Diabetes चलता आ रहा है तो वो हमें मिल सकता है। Type two is that type of diabetes जो हमें हमारी फॉल्टी लाइफस्टाइल, जो हमने अपनी जिंदगी में गलत आदतें अपनाई हुई हैं, एक्सरसाइज ना करना, कोई स्लीप टाइम ना होना, बहुत ज्यादा जंक खाना, अपने खान पान पर बिल्कुल ध्यान न देना, बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेना, स्लीप का कोई पैटर्न ना होना, इन सब की वजह से हमें टाइप टू Diabetes हो सकता है। लेकिन अच्छी बात यह है दोस्तों कि अगर हम अपनी लाइफस्टाइल को सुधार लें तो टाइप टू Diabetes को ट्रीट करना बिल्कुल पॉसिबल है।
तीसरे नंबर पे आता है gestational diabetes. Gestational diabetes pregnant women में ज्यादा देखने को मिलता है और 8 से 10 परसेंट ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन इससे सफर करती हैं। दवाइयों से इसका भी काफी हद तक उपचार संभावित है। और चौथे नंबर पर आती हैं कुछ और स्मॉल कॉजेज जो कि लिवर या हार्ट के साथ रिलेटेड हो सकते हैं। किसी और प्रॉब्लम की वजह से जब आपके अंदर Diabetes के सिम्टम्स आने लग जाए, that will come in the fourth category. तो दोस्तों, Diabetes के साइन एंड सिम्टम्स की तो बात हो गई और हमें एक बहुत अच्छी हेल्दी लाइफस्टाइल अपनानी चाहिए, इसके बारे में भी बात हो गई। आज इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको एक ऐसा रामबाण जादुई 100% कारगर होम्योपैथिक मदर टिंचर्स का कॉम्बिनेशन बताने वाली हूं कि अगर आपको Diabetes अभी अभी डायग्नोज हुई है तो यकीन मानिए 100% Diabetes खत्म हो जाएगी। अगर आप insulin के इंजेक्शंस ले रहे हैं या बहुत स्ट्रॉन्ग एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं तो भी इन होम्योपैथिक दवाइयों से आप उन सबको धीरे धीरे छोड़ सकते हैं, टोटली homeopathy पे आ सकते हैं और अपनी Diabetes की रेंज को कम कर सकते हैं, अपने शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। तो पहले नंबर पर जो मदर टिंचर आता है उसका नाम है सिक्सिजियम जम्बोलेनम मदर टिंचर। ये दवा बनाई जाती है जामुन यानी काला जाम फल से और इस दवा को अगर हम रेगुलर बेसिस पे लेते हैं तो हम हर तरह की Diabetes को 100% दूर कर सकते हैं, अपनी शुगर रेंज को नॉर्मल ला सकते हैं। हमें कोई और insulin इंजेक्शंस या एलोपैथिक मेडिसिन जिसके कि अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं और वो सब लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सिक्सिजियम जम्बोलेनम मदर टिंचर बहुत कारगर है diabetes mellitus as well as diabetes insipidus के केस में। अगर आपके यूरिन में भी ग्लूकोज या शुगर बढ़ के आने लग गया है तो आप उन सिचुएशंस में सिक्सिजियम का मदर टिंचर ले सकते हैं। साथ में ही अगर आपको बहुत ज्यादा प्यास लगती है, बहुत कमजोरी फील होती है और बहुत ज्यादा यूरिन जाना पड़ता है हर 10-10 15-15 मिनट में, जब पेशेंट ये कहता है मैं तो इतना पानी भी नहीं पीता, बार बार मुझे यूरिन जाना पड़ता है, सिक्सिजियम जम्बोलिनम बहुत काम करती है। Almost in all the countries of the world जब सर्वेज हुए हैं, रिसर्चेज हुए हैं और बहुत सारे जर्नल्स पब्लिश हुए हैं, उसमें सिक्सिजियम की बहुत ज्यादा महिमा गाई गई है। तो पहले नंबर पे आता है सिक्सिजियम जम्बोलिनम का मदर टिंचर। दोस्तों, homeopathy के दूसरे मदर टिंचर के बारे में अब बात करूंगी, जिमनेमा सिल्वेस्ट्रे मदर टिंचर। ये खास कारगर है जब आपको Diabetes के साथ में बहुत सुपर डेबिलिटी और इमेसिएशन के सिम्टम्स मिले, यानी पेशेंट का वेट लॉस होता जाए, बहुत ज्यादा बिल्कुल सूखता जाए मरीज, इमेसिएटेड और बहुत ज्यादा कमजोर होता जाए, और साथ ही अगर पेशेंट बोले कि मेरा मुंह बहुत ज्यादा सूखता है, मुझे शुगर है और मुझे ये प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा देखने को मिल रही हैं, जिमनेमा सिल्वेस्ट्रे उसमें बहुत ही कारगर तरीके से काम करती है। Diabetes के कुछ पेशेंट्स में ये बहुत ज्यादा देखा गया है कि उनको फोड़े फुंसियां हो जाते हैं, शरीर पर छोटी छोटी बॉइल्स हो जाती हैं और जो हील नहीं करती हैं जल्दी से, क्योंकि Diabetes का ये बहुत कॉमन सिम्टम है, आपकी हीलिंग डिलेड हो जाती है। तो अगर आप में ये सिम्टम हो कि आपको बॉइल्स या फोड़े फुंसियां निकल रहे हैं बॉडी पर और बहुत ज्यादा इचिंग होती है आपको उसमें, या फिर आपको ये सिम्टम हो कि आप Diabetes के मरीज हैं लेकिन आपको कोई बॉइल्स नजर नहीं आ रहे हैं, इरप्शंस नजर नहीं आ रहे हैं, फिर भी पूरे शरीर में हर समय आपको खुजली या इचिंग की समस्या है, तो जो थर्ड नंबर का होम्योपैथिक मेडिसिन है वो बहुत कारगर है आपके लिए, सिफेलेंड्रा इंडिका का मदर टिंचर। ये आपकी प्रोफ्यूज यूरिनेशन, प्रोफ्यूज थर्स्ट और डेबिलिटी के साथ साथ आपकी स्किन की इचिंग की प्रॉब्लम्स को भी बहुत अच्छे तरीके से दूर करेगा। मेडिसिन के साथ साथ दो ऐसी और होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो कि pancreas के रिएक्टिव प्रिंसिपल से ही बनी है। पहली दवा आती है पेंक्रियाटिनम 30 एंड दूसरी दवा आती है insulin 30। जैसे कि ये नाम अपने आप ही बता रहे हैं कि ये pancreas के एक्टिव प्रिंसिपल से बनी है और insulin जो है वो insulin के प्रिंसिपल से बनी है। ये दो दवाइयां बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होती हैं शुगर और Diabetes के पेशेंट्स में। ये दो दवाइयां अगर हम मदर टिंचर कॉम्बिनेशन के साथ में लेते हैं तो करामाती तरीके से हमारे Diabetes को हम बहुत ही जल्दी दूर कर सकते हैं। एक हेल्दी लाइफस्टाइल और एक्सरसाइज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मैं हमेशा बताती हूँ। अब अब देखते हैं कि ये दवाइयां लेने का तरीका क्या है। जो तीन मदर टिंचर्स की आज हमने बात की है, Cephalandra mother tincture, Gymnema mother tincture and Syzygium jambolanum mother tincture, इन सबकी सील्ड बॉटल्स हमें लेकर आनी है और हर मील से पहले, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर से आधा घंटा पहले आधा कप पानी लेकर इन तीनों मदर टिंचर्स की टेन टेन ड्रॉप्स उसमें मिला लीजिए और वो आप कंज्यूम कर लीजिए। ये आपको डेली बेसिस पर ऐसा करना है। जो दो दवाइयां मैंने अभी बताई हैं, पेंक्रियाटिनम एंड insulin 30, इनकी भी सील्ड बॉटल्स लेकर आनी है और इन दोनों की सिर्फ पांच ड्रॉप्स आपको आधा कप पानी में मिलाकर एक खुराक लेनी है रोज रात को सिर्फ सोते समय। अगर इन सारी दवाइयों के कॉम्बिनेशंस को मेरे बताए अनुसार लेते हैं, साथ में एक बहुत हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाते हैं, रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं 40 टू 45 मिनट्स पर डे, मीठा बिल्कुल कम कर देते हैं अपनी डाइट से और fruits, vegetables, yoga, walking, meditation, इन सबको अपनी डाइट में शामिल करते हैं दोस्तों, तो 100% आप Diabetes और शुगर से छुट्टी पा सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही घातक बीमारी है, इस पर काम करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको मदर टिंचर कॉम्बिनेशंस और मेडिसिन्स के साथ साथ कुछ छोटी छोटी ऐसी बातें भी बताई हैं जिससे कि आप Diabetes को दूर कर सकते हैं। आइए अब बात करती हूँ एक छोटा सा लेकिन बड़े काम का नुस्खा। तो Diabetes या शुगर को कंट्रोल करने के लिए सिनेमन टर्मरिक टी को अपने डेली रूटीन में जरूर शामिल कीजिए। एक कप दूध लीजिए, उसमें अ पीस ऑफ सिनेमन डालिए and one fourth spoon of turmeric या हल्दी। इसको आपको दो से चार मिनट तक के लिए बॉईल करना है, छान लेना है और इसको ऐसे ही कंज्यूम करना है। इसमें चीनी या शहद या कोई भी और मिठास नहीं डालनी है। ऐसा करने पर दोस्तों रेगुलरली रोज अगर आप सुबह की चाय ऐसी लेते हैं तो विद इन अ मंथ आपको अपने शुगर लेवल्स में काफी सुधार देखने को मिलेगा। दूसरा नुस्खा मेरा कहता है कि आप फ्लैक्स सीड्स और चिया सीड्स मार्केट से लेकर आइए, आधा आधा चम्मच इन दोनों का रात को सोक करके रखिए पानी के साथ। सुबह दूध में इनको हल्का सा बॉईल करके और फिर पूरा का पूरा ऐसे ही कंज्यूम कीजिए। इससे भी ब्लड शुगर लेवल्स बहुत करामाती तरीके से कम हो जाते हैं।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको एक बहुत ही super effective homeopathic mother tincture combination बताया है और दो मेडिसिन के बारे में बात की है। एक हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ में आप अपनी शुगर को जरूर कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। मुझ पर आपका जो बहुत ज्यादा प्यार और भरोसा बन रहा है उसके लिए बहुत ज्यादा थैंक यू. अपना बहुत ज्यादा ध्यान रखिएगा और इसी तरीके से मेरी वीडियोस देखते रहिएगा। Take care and bye bye.